नमस्कार, आज हम शुरू करेंगे पैसेज नंबर टू। तो इसको एक बार पढ़ लेते हैं जल्दी से, फिर उसके बाद आगे पैसेज पे अगले क्वेश्चन करते हैं। तो इस संसार में धन ही सब कुछ नहीं है, धन की पूजा तो बहुत कम जगहों में होती देखी गई है। संसार का इतिहास उठाकर देखिए और उदाहरण ढूंढ ढूंढ कर सामने रखिए तो आपको विदित हो जाएगा कि जिनकी हम उपासना करते हैं, जिनके लिए हम आंखें बिछाने तक को तैयार रहते हैं, जिनकी स्मृति तरोताज़ा रखने के लिए हम अनेक तरह के स्मारक चिन्ह बनाकर खड़े रखते हैं, उन्होंने रुपया कमाने में अपना समय नहीं बिताया था, बल्कि उन्होंने कुछ ऐसे काम किए थे जिनकी महत्ता आज रुपए से अधिक समझते हैं। जिन लोगों के जीवन का उद्देश्य केवल रुपए बटोरना है, उनकी प्रतिष्ठा कम हुई है। अधिकांश अवस्थाओं में उन्हें किसी ने पूछा तक नहीं है। उन्होंने जन्म लिया, रुपया कमाया और परलोक की यात्रा की। किसी ने जाना तक नहीं कि वे कौन थे और कहाँ गए। मानव समाज स्वार्थी अवश्य है, पर वह स्वार्थ की उपासना करना नहीं जानता। अंत में वे ही पूजे जाते हैं जिन्होंने अपने जीवन को अर्पित करते समय सच्चे मनुष्यत्व का परिचय दिया है। गद्यांश को पढ़ना है और उनको उत्तर देना है। कुछ नहीं, जो इसमें लिखा वही अपनी अकल इसमें बिल्कुल भी नहीं लगानी है, क्योंकि एक तो है ही नहीं, अगर है भी तो लगानी नहीं है। तो देखो, पूछा है गद्यांश का उचित शीर्षक होगा। धन की लोलुपता जी नहीं, धन और मनुष्यता न, मनुष्यता का महत्व और धन की महत्ता। अब इन दोनों में डाउट है, इन दोनों में डाउट है, तो एक बार इसको क्लियरली पढ़ लीजिए। शीर्षक क्या है? इस संसार में धन ही सब कुछ नहीं है, सब कुछ जगह धन है, तो धन से तो संबंधित है। रुपया कमाने में समय बर्बाद नहीं किया, हम उपासना करते हैं, आंखें बिछाने के लिए उनके लिए तैयार होते हैं, जिन्होंने पैसे के पर ध्यान नहीं दिया, यही सब तो लिखा है। तो इसकी शीर्षक टाइटल क्या होगा, इसको पढ़ने के बाद क्या सेंस समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है टाइटल धन की महत्ता, कि जीवन में धन की क्या महत्ता है। तो उपर्युक्त गद्यांश के अनुसार अगला क्वेश्चन है, संसार में किस तरह के मनुष्य की पूजा होती है? जो धनार्जन एवं त्याग दोनों करता है, जो पैसे को कल्याणकारी कार्यों में लगाता है, जो मानवता की सेवा में लगा रहता है, जो सच्चे मनुष्यत्व के लिए कार्य करता है। तो जो लिखा है वही पढ़ना है।
अंत में वही पूजे जाते हैं जिन्होंने अपने जीवन को अर्पित करते समय सच्चे मनुष्यत्व का परिचय दिया है। तो आंसर हमें मिल गया कि इस संसार में वही पूजा जाता है जो सच्चे मनुष्यत्व के लिए कार्य करता है। धन पूजा से क्या अभिप्राय है कि धन से ज़्यादा मानवता प्रबल है। धन कमाने वाला अधिक नाम नहीं कर पाता। धन की पूजा व्यक्ति को स्वार्थी बनाती है। और चौथा है, धन कमाने की अपेक्षा सच्चा मनुष्य होना ज़्यादा अच्छा है। तो धन पूजा का मतलब है धन व्यक्ति को क्या बनाती है? स्वार्थी। फिर भी एक बार पैसेज पढ़ लेते हैं कि धन पूजा में इसमें क्या लिखा हुआ। इस संसार में धन ही सब कुछ नहीं है, धन की पूजा तो बहुत कम जगह में होती है। और संसार का इतिहास उठाकर देखिए, उदाहरण के धुंध उनके सामने आएंगे, विदित हो जाएगा कि जिसके हम उपासना करते हैं, आंखें बिछाने के तैयार रहते हैं, जिसकी स्मृति तरोताज़ा रखने के लिए हम अनेक तरह के स्मारक चिन्ह बनाकर खड़े करते हैं, उन्होंने रुपया कमाने में समय नहीं बताया, बल्कि उन्होंने कुछ ऐसे काम किए महत्ता रुपए से अधिक समझते हैं। जिन लोगों के जीवन का उद्देश्य केवल रुपया बटोरना है, उनकी प्रतिष्ठा क्या हो गई है? कम। अधिकांश समय उन्हें पूछा नहीं गया है और उन्होंने जन्म लिया, रुपया कमाया और परलोक की यात्रा की, किसी ने जाना नहीं। ये सब हम पढ़ चुके हैं कि वह कौन थे, कहाँ गए। मानव समाज स्वार्थी अवश्य है, पर वह स्वार्थ की उपासना करना नहीं जानता। अंत में वही पूजे जाते हैं जिन्होंने अपना जीवन समर्पित कर मनुष्यत्व के लिए काम किया। तो हमने पढ़ लिया कि धन पूजा से क्या अभिप्राय है। धन पूजा से अभिप्राय है धन कमाने की अपेक्षा सच्चा मनुष्य होना ज़्यादा अच्छा है। ये तो बात बात सही है और धन कमाने वाला अधिक नाम नहीं कर पाता है। धन से ज़्यादा मानवता प्रबल है और धन की पूजा व्यक्ति को क्या बनाती है? स्वार्थी। यही आंसर होगा कि धन की पूजा व्यक्ति को स्वार्थी बनाती है और मनुष्य स्वार्थियों को नहीं पूछता। यही आंसर है। तो यहाँ पर ये वीडियो कंप्लीट होता है पैसे।